बड़ी खबर सामनी आ रही है, पीके ने पाती का एलान कर दिया है, बड़ी खबर आपको इस वक्त पट्टा से बता रहे हैं, प्रशान किशोर की जन सुराज पाती का एलान हो गया है मिल जाए, तो किसान अपने मजदूर से काम भी कराएगा, और उसकी आमदनी भी बढ़ेगी, अब एक अम्तिम महिला बच गई, महिलाओं का अगर जीवन सुधारना है, सब महिला हमको गाउगाउ में कही है, भैया हमको रोजी रोजगार करने के लिए कुछ साधन दीजिए, तो हम लोगों ने तै किया, कि बैंकों को ये कहा जाएगा, कि जो भी महिला लोन लेना चाहती है रोजी रोजगार के लिए, उसको 4% सलाना पर, 4% अभी जो जीविका वाला चल रहा है, इसमें 2.5% महिना का लगता है, सलाना 30% ब्याज, और हम लोग कह रहे हैं, कि सिर्फ 4% सलाना पर, हर वो महिला, जो कोई न कोई रोजी रोजगार करना चाहती है, उसको सरकारी गारेंटी पर लोन दिया जाएगा, और बाकी का 6% सरकार देगी, होना चाहिए न भाई, तो एक बार ज़रा हाथ उठा कर बताईए, ये पाचो ज़रेंटेजंड पास कर रहा हि न, इसको आगे बढ़ाया जाए न, ये पाचो से भाला होगा न भीहार का, तो इस सब हो जाएगा तब न होगा जब सरकार बनेगा, सरकार नहीं बनेगा तो खाली भासने होगा, तो सरकार बनाने के लिए लोग कहे, ये बही आपई देले चलते रहिएगा पटिया न बनवाईए तब पाटी बन गया पाटी बन गई लेकिन हम ने आप से वादा किया था कि हम इसके नेता नहीं बनेंगे नेता तो कोई बिहार का लड़का ही बनेगा कोई बिहार का बच्चा बनेगा लोगों आपके जितना तो कोई काई आद्मी बिहार में मिलेगा नहीं हम आपको अभी दिखाते हैं आपके मुन्च के सामने तुझ दाघॉ किनिया किover करेंगे कि अब दल बना है और दलकान नेत्रुत विक्ति को दे रहे हैं दल कान नेत्रितु जिसको दे रहे हैं, कारिवाहक्त अध्यक्ष जिसको नियुक्त किया जा रहा है, देखिए कैसे सब सेगम ध्यान से सुनने को खड़ा हो, अपना बच्चा का बात हुआ तो सो रहा था, आज जैसे बोले कि दल कान अध्यक्ष गोसित कर रहे हैं, तो देख उससे पहले आपको बता रहा हूँ, कि ये कारिवाहक अध्यक्ष हैं, इनका चुनाओ मार्च तक फिर से किया जाना है, लेकिन दो अक्टूबर को हमने आपसे वादा किया था, कि दलिच समाज का, हमने नहीं कहा था, हमारे सारे साथियों ने कहा था, कि दलिच समाज का कोई व्यक्ति, दलिच समाज का कोई व्यक्ति इस दल का नेता बनेगा, इसलिए नहीं कि वो दलिच है, इसलिए नहीं कि कोई अति पिछडा है, इसलिए कि वो सबसे काबिल आदमी है, जो दलिच भी है, ये फरक समझे, नेता का नाम सुनने से पहले इस को समझिये जब हमने कहा कि जिसकी जितनी संख्या है उसको उतनी भागीदारी दी जाएगी तो लोगों ने कहा कि इभी तो वही जातपात्वतिया रहें नहीं जंग सुराज में जातपात के अधार पर जगह नहीं मिल सकता है लेकिन जंग सुराज की सोच है कि हर समाज में काबिल आदमी है और हर काबिल आदमी का कोई न कोई जाती है समाज है तो अगर बनाने वाले के नियत में बाटने वाले के नियत में खोट नँ हो तो ये बिल्कुल संभव है कि काबिल लोगों के बीत से जिस समाज की जितनी संख्या है उतने काबिल लोगों को लाकर जगह दे दी जाए तो अभी जिनका मैं नाम ले रहा हूँ हमारे साथी जिनको ये जिम्मेवारी दे रहा हूँ सभी से सलाह करने के बाद जिनके नाम पर सबकी सहमती है वो सज्जन यहां मदुवनी के हैं मदुवनी के गाउं में पैदा हुए यही सरकारी विद्याले से पढ़े जमुई के सरकारी विद्याले से पढ़ा हुआ ये बच्चा नेतरहाट गया नेतरहाट से पास होने के बाद IIT कानपूर गए और IIT कानपूर से Electrical Engineer बने फिर वहां से IIT दिल्ली गए वहां से M-Tech करने शुरू किया इसी बीच में Indian Foreign Service में भी Select हो गए तो बिहार के इस मिट्टी के लालका के सम्मान में जिनका नाम है मनोज भारती मैं एक बार चाहूंगा कि सब लोग ताली बजाकर स्वागत कीजिये और दल के अध्यक्ष के तोर पर जोरदार ताली बजाईए दल के अध्यक्ष के कार्यवाहक अध्यक्ष के तोर पर मनोज भारती जी जो अनुसुचीत समाज के हैं लेकिन ये प्रसांद की सोर से ज़्यादा काबिल आदमी है प्रसांद की सोर ने तरहाट का परिक्षा दू बार दिये नहीं पास कर सके ये भाई साहब पास किये हैं प्रसांद की सोर आई आई टी नहीं गए हैं ये आई आई टी गए हैं प्रसांद की सोर आई एस आई पिएस आई पिएस आई एफस नहीं हैं ये सजन आई एफस रहे हैं चार देसों में भारत के अरहा की बेलारूस में यूक्रेन में इंडोनेसिया में, टिम रलास्ते में, चार जेशों में, ये भारत के राजदूत रहे हैं, और भारत में भारतिय समाज के फिलोसफी पर एक बहुत अच्छी किताब भी लिखी है यह आपको अपने सब्दों में बताएंगे तो जितने लोग आप यहां खड़े हैं लोग हमको कर रहा था कहां से खोजियेगा बनिया आदमी कोई है यहां अच्छा तो यह पहला नमूना आपके स साइ यह सही चुनए है कि नहीं चुनय है वोलिये साइ ऐसमारतन लूह कि नहीं है काल यह मत कहिएगा कि प्रसांद कि सुखpaper चुन गवैट आ दिया है फेर से हां टुदाकर वथाई है और इनमधन कीजिए ठीक है कि नहीं है यह इसलिए नहीं है कि यह गाओ कि नहीं है एक जन्द सुराज का रास्ता है और हर समाद से ऐसे ही लोगों को जरूरी नहीं है कि अब कुछ लोग सोच रहा होगा यह भाया सब अधिकारिये हो हस्यार थोड़े है ना इस मंच पर बैठे हुए बड़े काभी लोग हैं अभी आप मिले गिरी जी से गिरी जी वाई भी गिरी यहां के सबसे बड़े कानून विदो में उनकी गिंती होती है वो इसलिए नहीं यहां है कि वो गिरी है वो इसलिए यहां है जो यहां के सबसे बिद्वान काभिल वकील है जो गिरी समाज के भी है आपने अभी किसी सिनहा का नाम सुना किसी सिनहा इसलिए नहीं है कि वो सि जाती का बच्चा जब गनित पढ़ना चाहता है तो वो केसी सिनहा का किताब पढ़ता है तो जंग सुराज का रास्ता ठीक है कि नहीं है है न ठीक जोर से बोलिए है कि नहीं है जब आपका MLA का कंडिडेट घोसित करेंगे तो उसमें भी आपको ये जलक दिखेगी जब इसक को जुबान दिया है इसी समाज को मत के ऐसे ऐसे हीरा को निकालेंगे जो आपको खुद नहीं पता है कि हमरे समाज में ये भी आदमी है क्योंकि जीतने से बिहार जीतने से बिहार नहीं बदलेगा बिहार तब बदलेगा जब बिहार को सही लोगों के साथ जीता जाए तब न बदलेगा, तब एक बार मैं चाहूंगा कि मनोज भारती जी आप से अपने सब्द कहे, कल लीडर्शिप काउंसिल की बैठक है, उसमें घोषना भी होगी अन्ने सदस्यों की, जो आपको समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी होगी, लेकिन आज अध्यक्ष के तौर पर मैं आमंत्रित करूंगा, कि भारती जी आप से दो सब्द मुखातिव हों, और इसके बाद अभी भागना नहीं है, जन सुराज के सम्मिधान की जो पांच बड़ी बाते हैं, जो आप से जिसका सीधा सरोकार है, उसकी भी घोषना अभी की जाएगी, तो पांच मिनट इनकी बात सुनिये, और उसके बाद हम लोग इस पर वापस आते हैं, बिहार के कोने कोने से आये मेरे साथी गण, माताएं, बेहने, मंच पर विराजमान, देवियों, सजनों, सुत्रधार जी, प्रशांत किशोर जी,